फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई कि कर्मचारियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। 18 महीने के डीए एरियर पर आ गई है नई अपडेट। जाने सैलरी में कब आएंगे डेढ़ लाख रुपए एक साथ। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच सके। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, सरकारी कर्मचारी 18 महीने से डीए एरियर का लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं। मोदी सरकार ने हाल ही में डीए में तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी की है। तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी के इजाफे के बाद डीए बढ़कर चौंतीस प्रतिशत हो गया है। डीए बढ़ने के बाद सरकारी कर्मचारी उम्मीद कर रहे हैं कि डीए एरियर भी जल्द मिले। कर्मचारी लगातार जनवरी 2020 से जून 2021 तक रोके गए डीए की मांग कर रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक सरकार एक मुफ्त डेढ़ लाख रुपए सरकारी कर्मचारियों को देने की योजना बना रही है। अगर ऐसा होता है तो सरकारी कर्मचारियों की सैलरी में एक साथ काफ़ी पैसे आएंगे। दोस्तों, सरकारी कर्मचारियों को उम्मीद है कि डीए एरियर देने को लेकर सरकार विचार करेगी और इसका हल जल्दी ही निकालेगी। नेशनल काउंसिल ऑफ जेसीएम के सचिव शिव गोपाल मिश्रा के मुताबिक काउंसिल ने सरकार से डिमांड रखी है, लेकिन अभी तक कोई हल नहीं निकल पाया है। मिश्रा के मुताबिक कार्मिक एवं प्रशिक्षण विभाग और वित्त मंत्रालय व्यय विभाग के अधिकारियों के साथ जेसीएम की ज्वाइंट मीटिंग होनी है और इस मीटिंग में क्या निर्णय होगा वो आपको जल्द ही बता दिया जाएगा। दोस्तों, लेवल वन के कर्मचारियों का डीए एरियर ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये से सैंतीस हज़ार रुपये के बीच में होगा। वहीं लेवल थर्टीन के कर्मचारियों को एक लाख चौवालीस हज़ार दो सौ रुपये से दो लाख अठारह हज़ार दो सौ रुपये डीए एरियर के तौर पर मिलेंगे। सरकारी कर्मचारी और सार्वजनिक क्षेत्र के कर्मचारी और पेंशन भोगियों को डीए दिया जाता है और यह कर्मचारियों को उनके रहने के खर्च में मदद के लिए दिया जाता है। दोस्तों, वित्त मंत्रालय, department of personnel and training और व्यय विभाग के अधिकारियों के साथ संयुक्त सलाहकार तंत्र की बैठक होगी, जिसमें डीए एरियर के एक मुफ्त पेमेंट पर चर्चा होनी है। ऐसी खबरें आ रही है कि सरकार कर्मचारियों के डीए एरियर के तौर पर डेढ़ लाख रुपए एक साथ दे सकती है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।